The radius of a circle is increase by fifty percent then what will be the percentage increase of area. तो सर्किल का एरिया किस पर डिपेंड करता है? रेडियस पर डिपेंड करता है भाई। सर्किल का जो एरिया होता है वो किस पर डिपेंड करता है? डायरेक्टली टू रेडियस पर डिपेंड करता है। यानी कि रेडियस को मैं पचास परसेंट बढ़ाएगा, यानी कि पचास परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे दो, रेडियस दो से कितने हो गई? तीन हो गई। अब इसका कर लो स्क्वायर आप, क्योंकि पाई आर स्क्वायर होता है तो दो का करोगे चार, तीन का करोगे नौ, यानी चार से वैल्यू नौ हो गई, कितनी बढ़ गई? पाँच, पाँच बटे में चार गुना सौ, ये हो जाएगा कितना आपका भाई? पच्चीस परसेंट, एक सौ पच्चीस परसेंट, ठीक है, एक सौ पच्चीस परसेंट ऑप्शन नंबर टू। मैं फार्मूला लिखना चाहूँ तो वैसे भी कर सकता हूँ, हालांकि आपको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि सर्कल का जो एरिया होता है रेडियस पे डिपेंड करता है। यानी कि देखो रेडियस कितना होता है, रेडियस आर वन अगर यहाँ पर टू मानोगे तो आर टू कितना हो जाएगा, इससे एक ज़्यादा, यानी कि आर टू हो जाएगा कितना थ्री। और सर्कल का एरिया होता है भाई, आपका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लिखूंगा पाई आर आर वन के square plus pi R R two के स्क्वायर। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर पाई से पाई आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, आर वन कितना है दो, दो का स्क्वायर करोगे चार, यहाँ पर तीन, आर टू कितना है तीन, तीन का स्क्वायर करोगे नौ, वैल्यू चार से नौ हो रही है, इसके एरिया में परिवर्तन कितना कर रहा है पाँच पर, Percentage की बात करें तो कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसीलिए मैंने आपको बोला कि हमेशा जो सर्कल का एरिया होता है किस पर डायरेक्टली, डायरेक्टली जो किस पर डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहो या फिर डायरेक्टली डिपेंडेंट करो किस पे होता है, वो रेडियस पे डिपेंड करता है।